Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, बहुत सारे लोग अपने बाइक या Scooter के कम Mileage को लेकर बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं। वो कई सारी चीज़ों को चेक करते हैं, चेंज भी करते हैं, लेकिन Mileage इंप्रूव नहीं होता है। अब देखिए, Mileage वैसे तो कई अलग-अलग कारणों से जो है वो कम मिलता है, लेकिन हम लोग इसे तीन अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। पहली कैटेगरी बेसिकली आपके राइडिंग हैबिट से जुड़ी हुई है, यानी कि आप किस तरह से अपने बाइक या Scooter को चलाते हैं उससे भी Mileage में बहुत ज़्यादा इंपैक्ट पड़ता है। खैर, इसके ऊपर डिटेल वीडियो है, किन गलतियों को आप करते हैं वो मैंने उस वीडियो में बताया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जो दूसरी गलती है या दूसरा जो प्रॉब्लम है वो बेसिकली है मेजर टेक्निकल इशू, इंजन से रिलेटेड इशू, क्लच और जो गियर बॉक्स है इससे रिलेटेड इशू। अब इसके ऊपर मैं इस वीडियो में नहीं बताने वाला हूं क्योंकि इसके ऊपर मैं ऑलरेडी डिटेल वीडियो है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलने वाला है। हम मैं बात करने वाला हूं तीसरी कैटेगरी के ऊपर में, जो माइनर टेक्निकल इशू। बहुत सारे ऐसे छोटे-छोटे प्रॉब्लम्स होते हैं जिनके ऊपर में बहुत से लोगों का ध्यान नहीं जाता है, वो उसे इग्नोर करते हैं या इसलिए भी इग्नोर करते हैं क्योंकि उन्हें ये नहीं पता होता है कि इसके वजह से भी Mileage कम हो सकता है। और ऐसे ही सात इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में आपको आगे इस वीडियो में बताने वाला हूं। वीडियो को पूरा देखें और अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर ले। पहला पॉइंट है क्लच एंड जो गियर लीवर इशू। मैं आपको बताना चाहूंगा, कई बार क्या होता है कि आपके बाइक का जो क्लच लीवर है उसका एडजस्टमेंट सही से नहीं होता। कई बार वो बहुत ढीला या बहुत टाइट होता है, क्लच का प्ले सही नहीं होता है और क्लच लीवर अगर गड़बड़ होगा, वहां पे उसका प्ले वगैरह सही नहीं होगा, तो उसके वजह से भी जो बाइक का Mileage है वो बहुत हद तक कम हो जाता है, क्योंकि इंजन जो पावर प्रोड्यूस कर रहा है वो क्लच ही आगे गियर बॉक्स तक भेजता है। और यहाँ पे मैं आपको गियर लीवर के बारे में बताना चाहूंगा कि अगर जो गियर लीवर का एडजस्टमेंट है उसमें भी किसी तरह का गड़बड़ होता है, बहुत से लोगों को ये नहीं पता होता कि क्लच की वजह से या गियर जो चेंज कर रहे हैं उसके वजह से भी Mileage कम होता है। तो अगर Mileage का प्रॉब्लम आ रहा है तो आप इन दोनों चीज़ों को अपने मैकेनिक से जरूर से चेक कराएं और क्लच प्ले सही कराएं और जो हमारा गियर लीवर का प्ले है उसे भी ठीक कराएं। इससे भी Mileage आपको बहुत हद तक इंप्रूव होता हुआ दिखाई देगा। दूसरा जो प्रॉब्लम है वो है चेन कंडीशन। इसके बारे में लगभग सभी Mileage वाले वीडियोस में आपको बताता ही हूं, क्योंकि चेन जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि किस तरह से आपको आपके बाइक से Mileage मिलेगा। कई बार क्या होता है कि लोग बेवकूफ़ी करते हैं, जी हाँ बिल्कुल बेवकूफ़ी करते हैं। लोग क्या करते हैं कि जब चेन बहुत ज़्यादा ढीला होता है उस ढीले चेन के साथ भी लगातार अपने बाइक को चलाते रहते हैं। उन्हें लगता है कि चेन से आवाज़ ही तो आ रहा है, उन्हें कोई प्रॉब्लम तो हो नहीं रहा, और उससे उन्हें ये पता नहीं होता कि Mileage में कमी होती है, क्योंकि देखो इंजन बेहतर तरीके से पावर को प्रोड्यूस कर रहा है, क्लच भी अच्छे तरीके से आगे गियर बॉक्स तक उस पावर को भेज रहा है। उसके बाद जो गियर बॉक्स है वो भी अगर बिना पावर लॉस किए हुए आगे अगर पावर को ट्रांसफर कर भी दे, लेकिन अगर जो चेन है वो ये ढीला होगा या बहुत ज़्यादा टाइट होगा या बहुत ज़्यादा सूखा होगा, तो उससे मेजर बहुत ज़्यादा रेशियो में जो पावर का लॉस होता है, पावर का लॉस यानी कि पेट्रोल की बर्बादी, और उससे भी Mileage कम होता है। इसलिए यह बहुत जरूरी है कि आप अपने बाइक का जो चेन है उसे सही तरीके से सेट करके रखें।
फ्रेंड्स, टॉपिक में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि कैसे Unacademy mechanical, electrical and electronics engineers के इंडस्ट्रियल स्किल सेट को इंप्रूव करते हुए कोर इंजीनियरिंग सेक्टर में एक बेहतर जॉब पाने में हेल्प करती है। इसके लिए Unacademy बहुत सारे कोर्सेज एंड वर्कशॉप लेकर आई है। लास्ट मंथ भी Unacademy ने बहुत सारे Certified Workshop कंडक्ट कराई थी, जिसमें सबको सर्टिफिकेट भी मिला था और बहुत सारे इंपॉर्टेंट चीज़ें जानने को भी मिली थी। आप इन सर्टिफिकेट को अपने सीवी, रेज्यूमे, लिंक्डइन प्रोफाइल में अटैच कर सकते हैं और अपने प्रोफाइल को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। इस वीकेंड भी Unacademy mechanical, electrical and electronics engineers के लिए Free Certified Workshop कंडक्ट करा रही है। Mechanical Engineers के लिए वर्कशॉप है आईओटी इन ऑटोमोबाइल सेक्टर, और इसमें आपको ये सीखने को मिलेगा कि किस तरह से ऑटोमोबाइल सेक्टर में सेंसर्स, एक्चुएटर, आईओटी को यूज़ किया जाता है। साथ ही फ्यूचर को ध्यान में रखते किस तरह से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का यूज़ होगा ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में, ये भी आपको जानने को मिलेगा। इसके अलावा फ्यूचर में किस तरह से ऑटोमोबाइल जो सेक्टर है वो डेवलप होगा, इससे जुड़ी हुई बहुत सारी जानकारियां आपको इस वर्कशॉप में सीखने को मिलेगी। इसके अलावा Electrical एंड Electronics Engineers के लिए है कॉन्क्लेव 5.0। यहाँ पे आपको सीखने को मिलेगा कि जो आईओटी है वो किस तरह से Electrical एंड Electronics इंडस्ट्री में यूज किया जाता है। वैसे भी आईओटी एक ऐसा टॉपिक है जिसके बारे में Mechanical, Electrical और Electronics Engineers को अच्छी तरह से पता होना चाहिए और ये आपको एक बेहतर कंपनी में, एक बेहतर प्रोफाइल पे एक अच्छे जॉब पाने में जरूर से मदद करने वाला है। साथ ही अगर आप मेरे Coupon Code DANISH001 को यूज करते हो तो आपको किसी भी कोर्स को परचेस करने में एडिशनल 10% का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो आप इन फ्री वर्कशॉप्स के लिए जरूर से एनरोल कर ले। सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। चलिए हम लोग टॉपिक में वापस आते हैं। तो जो तीसरा प्रॉब्लम है वो टायर्स एंड व्हील्स के साथ जुड़ा हुआ हो। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि जो हमारा बाइक हो या Scooter हो, इसका जो कंप्लीट भार है वो तो हमारा जो टायर और व्हील होता है उसी के ऊपर अल्टीमेटली पड़ता है। कई बार कई अलग अलग कारणों से, खास करके जब बाइक या Scooter पुरानी हो जाती है, जो व्हील जो चक्का है वो जाम होता है। हालांकि आप जब बाइक या Scooter को चलाओगे तो वो आपको फील नहीं होगा क्योंकि वो एक्सेलेरेटर पर डिपेंड कर रहा है, लेकिन अगर फ्रीली आप रोटेट करके अपने हाथों से देखोगे तो आप फील करोगे कि जो चक्का चाहे आगे का हो चाहे पीछे का वो जाम होता है। तो अगर व्हील का रोटेशन जाम होगा तो ऑब्वियसली जो Mileage है वो कम हो जाता है। इसके अलावा टायर के ऊपर आना जरूरी है क्योंकि देखो टायर का अगर हवा कम होगा तो उस कम हवा की वजह से भी जो Mileage है बाइक या Scooter का वो बहुत हद तक कम हो जाता है। तो टायर एंड व्हील का जो कंडीशन है, जो रोटेशन और जो हवा है, इसे आप जरूर से चेक कर ले। अगला जो पॉइंट है वो एयर फिल्टर से जुड़ा हुआ है, जिसे अक्सर लोग Mileage से जोड़ के बिल्कुल नहीं देखते कि एयर फिल्टर की वजह से भी Mileage कम हो सकता है। जी हाँ, बिल्कुल हो सकता है कि एयर फिल्टर अगर बहुत ज़्यादा गंदा हो, धूल गंदगी वहाँ पर ज़्यादा जमा हो या जाम हो, बहुत ज़्यादा पुराना टायर हो गया हो और आप काफ़ी लंबे समय से उसे चेंज नहीं किए हो, तो उस एयर फिल्टर के गंदगी की वजह से भी Mileage कम होता है, क्योंकि उससे इंजन के सिलेंडर के अंदर में पेट्रोल ज़्यादा जाता है और जो हवा का मात्रा है वो कम हो जाता है और उस वजह से भी जो Mileage है उसमें इंपैक्ट पड़ता है क्योंकि रिच एयर फ्यूल मिक्सचर हो जाता है। तो जो एयर फिल्टर उसे जरूर से चेक करे, क्लीन करे और अगर जरूरत है तो उसे चेंज भी करा दे।
अगला जो पॉइंट है वो है इंजन ऑयल। इस पॉइंट को तो हर एक वीडियो में इंक्लूड करना जरूरी होता है, क्योंकि ये बहुत जरूरी है एक बाइक या Scooter के बेहतर Mileage के लिए कि उसके इंजन के अंदर में हमेशा सही क्वांटिटी में सही क्वालिटी और सही ग्रेड का इंजन ऑयल अवेलेबल हो। कई बार देखो सब कुछ सही होता है, आपने कुछ दिनों पहले ही सर्विसिंग कराया होता है, फिर भी Mileage कम होता है, तो हो सकता है कि जो ऑयल का लीकेज है वो हो रहा है, हो सकता है जो इंजन ऑयल है वो आपका जो पेट्रोल है उसमें मिक्स हो जा रहा है और इसके वजह से आपको अपने बाइक या Scooter के साइलेंसर से धुआं निकलता हुआ दिखाई देगा। वजह कुछ भी हो, अगर इंजन ऑयल कम होगा तो ओवर हीटिंग भी उससे होता है और ओवर हीटिंग की वजह से भी Mileage कम हो जाता है। तो इंजन ऑयल को आप जरूर से चेक कर ले अगर बार बार Mileage का शिकायत देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट पॉइंट है आइडलिंग आरपीएम। देखो कई बार क्या होता है कि आप बहुत अच्छे राइडर होते हैं, आप बहुत अच्छे तरीके से अपने बाइक या Scooter को चलाते हो, सही स्पीड में सही गियर में चलाते हो, ठीक है, और उसके अलावा इंजन से कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपका चेन वगैरह भी बिल्कुल सही है, बाकी चीज़ें बिल्कुल सही है, क्लच लीवर सही है, ब्रेक लीवर सही है, एवरीथिंग फाइन, हर कुछ सही है। लेकिन एक पॉइंट है जहां पे अगर प्रॉब्लम होता है तो फिर Mileage बहुत हद तक कम हो जाता है, और जो कि है आइडलिंग आरपीएम। जिसे नहीं पता मैं बताना चाहूंगा कि आइडलिंग आरपीएम बेसिकली क्या हो गया कि आपने अपने बाइक या Scooter के इंजन को जो है वो स्टार्ट किया और इंजन को स्टार्ट करने के बाद आप एक्सेलेरेटर नहीं ले रहे हो, बाइक न्यूट्रल में है, उस टाइम पे आपके बाइक या Scooter के इंजन का जो क्रैंकशाफ्ट है उसका रोटेशनल स्पीड क्या है, एक मिनट में वो कितनी बार घूम रहा है, वही हो जाता है आरपीएम यानी कि रोटेशन पर मिनट। अब देखो आइडलिंग ये देखा गया है कि एज पर इंजन कैपेसिटी कुछ बाइक का या Scooter का जो हमारा आइडलिंग आरपीएम है वो होता है 1100 से 1200, फिर डिपेंड करता है कि अगर सीसी बढ़ गया तो 1300, 1400, 1500, 1600 से तक चला जाता है, ठीक है, तो वो डिपेंड करता है। लेकिन कई बार अगर कुछ गड़बड़ हो, सेटिंग में गड़बड़ हो, तो वो जो आरपीएम है वो या तो कम होता है या तो ज़्यादा होता है। और अगर ज़्यादा है आइडलिंग आरपीएम, जैसे बहुत से लोग कहते हैं कि जो इंजन है वो रेस में है, तो अगर इंजन में रेस में है इसका मतलब ये हो गया कि इंजन के सिलेंडर के अंदर में ज़्यादा जल्दी जल्दी जो पेट्रोल है वो आ रहा है, और खास करके जब चलाते समय आप ट्रैफिक वगैरह में रुके रहते हो या आप क्लच को दबाए रहते हो, उस टाइम पे ज़्यादा पेट्रोल की बर्बादी होती है और वो जो पावर है पूरी तरह से वेस्ट होता है। तो आइडलिंग आरपीएम पहले तो आप पता कर लो कि कितना आपके बाइक का होना चाहिए, ये आपको जानकारी मिल जाएगा, ऑनर्स मैनुअल में लिखा हुआ होता है या फिर जो गूगल करके आप जान सकते हो, और उसे चेक कराए, अगर गड़बड़ है तो उसे सेट कराए, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जो फाइनली है वो बहुत इंपॉर्टेंट ये भी पॉइंट है, ये है carburettor and ECU related issue. कई बार क्या होता है कि जब हम लोग सर्विसिंग के टाइम पे मैकेनिक को कहते हैं कि कार्बोरेटर की सेटिंग कर दो या कार्बोरेटर को क्लीन कर दो, साफ कर दो, काफ़ी लंबे समय से साफ नहीं हुआ है, तो उस टाइम पे अगर सेटिंग ट्यूनिंग गड़बड़ हो जाती है, जो आइडलिंग स्क्रू है, जो एयर फ्यूल मिक्सचर वाला स्क्रू है, अगर उसमें किसी भी तरह का कोई गड़बड़ हो जाता है तो उससे भी Mileage बहुत हद तक फर्क पड़ता है वहाँ पे, या कार्बोरेटर गंदा है तो उससे भी Mileage में फर्क पड़ता है। तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि पहली बात तो आप कार्बोरेटर को चेक करा सकते हो, अगर बाकी चीज़ों में प्रॉब्लम नहीं है तो कार्बोरेटर में आप हाथ लगाए वहाँ पे चेक करा ले। और जो नई वाली BS6 अगर बाइक या Scooter है और Mileage का प्रॉब्लम हो रहा तो आप ईसीयू को भी जो मैपिंग है, जो सॉफ्टवेयर से चेक करा ले कि कहीं कोई गड़बड़ है कि नहीं है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट सात ऐसे पॉइंट्स हैं जो कि बहुत ही स्मॉल हो जाते हैं, कई बार बहुत से लोग इससे इग्नोर करते हैं कि इसके वजह से Mileage में इंपैक्ट पड़ता है। जी हाँ, बिल्कुल पड़ता है। उम्मीद है कि इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.